Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो देख ही रहे हो बेटा तुम कैसी महामारी फैली हुई है, तो सभी अपना ख्याल रखना और कम से कम घर से बाहर निकलने की कोशिश करना, और अगर फिर भी जाना पड़ता है तो बेटा प्रिकॉशंस लेकर जाना, अपना बचाव करते हुए, ठीक है। तो बेटा चलिए हम अपने टॉपिक पर आते हैं, मेन टॉपिक पर। आज मैं बेटा आपके लिए एक Quiz लेकर आई हूँ, ठीक है, जो Quiz कल ही आया है और उसके बारे में मैं आपको पूरी डिटेल में बताऊंगी। जो न्यू है उनको भी और जो ओल्ड हैं उनको जो पता है वो चीज़ें जल्दी जल्दी से भी बताऊंगी, लेकिन ऐसे भी बताऊंगी कि सभी को समझ आ जाए, तो इसको ध्यान से देखना, ठीक है। इन सबको बताने से पहले मैं आपको एक और बात बताना चाहूँगी बेटा, किसी भी Quiz को खेलने से पहले तुम्हें उसकी तैयारी करनी चाहिए, ठीक है। ये तुम्हारा लक्ष्य है और तुम्हें आज पता चला तो ये नहीं जैसे ही पता चला उस पर भाग लिए उसके लिए, नहीं। एक स्टोरी बताती हूँ कि दो व्यक्ति थे, ठीक है, तो उनको बोला गया था एक पेड़ को काटने को, ठीक है, दो पेड़ सोच लो, दो पेड़ काटने को बोला गया उनको, तो और उनको क्या दे दी गई, कुल्हाड़ियाँ दे दी गई, ठीक है, दोनों को, और बोला गया कि तुम्हें इनको काटना है। तो उनको छः सात घंटे दे दिए, मान लो छः सात घंटे, सात घंटे दे दिए। तो उसमें से एक ने तो क्या किया, फट से अपनी कुल्हाड़ी उठाई और क्या करना शुरू कर दिया, उसको काटना कि जितनी जल्दी मैं काटना शुरू करूँगा उतनी जल्दी मेरा काम ख़त्म होएगा, ठीक है, ऐसा हम करते भी हैं। लेकिन जो दूसरा था उसने क्या किया, उसने पेड़ काटना शुरू नहीं किया। और तुम ये पेड़ मत काटने लग जाना, ये एक एग्जाम्पल है सिर्फ बताने के लिए, ओके, वैसे पेड़ हमें नहीं काटने चाहिए, ठीक है। तो उसने क्या किया बेटा, वो अपनी कुल्हाड़ी को मतलब कि यहाँ से उसको धारीदार बनाने लगा, घिस घिस कर पैना करने लगा, ठीक है। ऐसा क्यों करने लगा, क्योंकि बेटा एक कहावत है कि ज-, उससे पूछा गया कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, वो तो काट रहे हो और तुम लेट हो जाओगे ऐसे, और तो उसने कहा कि हमें किसी भी काम को करने से पहले उसकी पूरी तैयारी करनी चाहिए, ठीक है। किसी भी कार्य में सफलता अगर हमें पानी है तो उसके लिए इतनी मेहनत करो, ठीक है। ये नहीं कि उसके, उसके लक्ष्य पर पहुंचने के लिए बिना किसी सोचे समझे उस पर कूद पड़ो, ठीक है, नहीं, उसके लिए पहले तुम्हें उसके लिए तैयारी करनी है। तो उसने क्या किया, उसको धारीदार बनाए तो क्या हुआ, जैसे जब वो काट रहा था पहले वाला, अगर वो सौ बार करके यहाँ तक काट पाया तो बेटा उसकी एक ही कुल्हाड़ी ने उसको इतना काट दिया, एक बार ने। तो उसने क्या किया, स्मार्ट वर्क किया, इतनी मेहनत सफलता के लिए इतनी की कि उसको जब वो करने लगा, इम्प्लीमेंट करने लगा, तो उसको दिक्कत नहीं आई। ऐसे ही तो ये मैं क्यों बता रही हूँ तुम्हें बेटा, जो Quiz खेलते हो और जो तुम्हारे फ़ायदे के हैं तो उनका नॉलेज तुम पहले गेन किया करो, तब Quiz खेला करो। दो मिनट की बात है, ये दो मिनट में ख़त्म हो जाएगा, ठीक है, ये Quiz. तो अब तुम सोचोगे जल्दी से ख़त्म कर लें तो कुछ फ़ायदा नहीं होगा, ठीक है, तो बस ऐसे ही टाइम पर certificate मिल जाएगा। लेकिन तुम्हें अपना लक्ष्य निर्धारित करना है जो हंड्रेड पार्टिसिपेंट्स इसमें बताए गए हैं उसके बारे में, ओके। तो तुम्हें बेटा उसके लिए तैयारी करनी है अच्छे से, इसके बारे में जानना है टॉपिक के, और वो चीज़ें मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कहाँ से कैसे तैयारी करनी है, फिर तुम्हें ये Quiz देना और तुम डेफिनेटली देखना और मुझे खुद बताओगे कि हाँ मैम हमारा फ़ायदा हुआ है, ये मैं गारंटी देती हूँ, ठीक है। तो चलिए बेटा स्टार्ट करते हैं कि हमें Quiz को ओपन कैसे करना है। तो बेटा आप ये वाला टैब ओपन करोगे, ठीक है, इसके बारे में कि न्यू टैब कैसे ओपन करते हैं, डेस्कटॉप साइट क्या होती है, ट्रांसलेशन, इन सब के बारे में मैंने नए अलग से वीडियो में बताया हुआ है, ठीक है, उसको देख लेना। और कैसे लॉगिन करना है इस वेबसाइट पर, ये सारी डिटेल भी मैंने वहाँ पर बताई हुई है, ओके। यहाँ पर मैं सिर्फ Quiz के बारे में बताऊंगी क्योंकि कुछ बच्चों को इसके बारे में ऑलरेडी पता है, जिसको नहीं पता बेटा नए हैं, मैं उनके लिए वो वीडियो देख लेना, ओके। तो यहाँ पर बेटा हमने ये न्यू टैब ओपन कर लिया। न्यू टैब कहाँ से ओपन करते हैं, इस प्लस के निशान से, ठीक है। तुम इस पर क्लिक करोगे तो तुम्हारे पास देखो मैंने क्लिक किया, न्यू टैब ओपन होके आ गया, ठीक है। तो मैंने किया हुआ था पहले से ही, तो ये मतलब मैं उसको क्रॉस कर देती हूँ, बंद कर देती हूँ। अब यहाँ पर हमें बेटा माई गवर्नमेंट टाइप करना है। मैंने माई गवर्नमेंट टाइप किया तो हमारे पास इस तरीके का पेज ओपन होके आया। यहाँ से हमें माई गवर्नमेंट Quiz पर क्लिक करना है। ये मैंने माई गवर्नमेंट Quiz, Quiz पर क्लिक कर दिया। उसके बाद बेटा तुम यहाँ देखोगे कि तुम्हें एक ये दिखाई देता है, वेट, ये वाला, ये Quiz है बेटा जो तुम्हारा आया है, उससे पहले भी चला हुआ है आयुष संजीवनी Quiz, जिसने नहीं किया वो उसको भी कर लेना। Quiz on annular solar eclipse 2020, ठीक है। और बेटा ये तुम्हारे साइंस सब्जेक्ट से रिलेटेड भी है, ठीक है। अब तुम ये देख रहे होंगे किसी बच्चों के पे का ये पेज ओपन नहीं हो रहा होगा, तो वो सारी चीज़ें यहाँ से हो सकती हैं बेटा। ये जो दिख रहा है ना तुम्हें डेस्कटॉप साइट, यहाँ से तुम इसको ओपन कर सकते हो इस तरीके का पेज, जैसा लैपटॉप और कंप्यूटर के अंदर तुम्हारा ओपन होता है, ठीक है, जिसको ऐसे करना है तो ओपन। यहाँ से फिर बेटा अब हम अपने Quiz पर चलते हैं। तो तुम्हें यहाँ नीचे दिख रहा होगा प्ले बटन, इस पर क्लिक करना है। प्ले बटन पर क्लिक किया तुमने तो तुम्हारे पास इस तरीके का पेज ओपन होएगा। अब हम इसके बारे में सारी बातें डिटेल में जानेंगे। Quiz की स्टार्टिंग डेट क्या है बेटा, पाँच जून को ये शुरू हुआ था साढ़े पाँच बजे शाम को। फिर एंड डेट क्या है वो ज़रूरी होती है किसी भी चीज़ की, पंद्रह जून दो हज़ार बीस, ठीक है। जैसे उनको सात दिन दिए गए थे बेटा, तुम्हें यहाँ पर देखो दस दिन दिए गए हैं, तो तुम्हें क्या करना है, ज़्यादा दिन नहीं लगाने, दो मिनट का है तो तुम्हें एटलीस्ट दो घंटे या एक घंटा अपना इसकी स्टडी पर लगाना है, ओके। और फिर तुम्हें वो दो मिनट में देखना कितना फल मिलेगा, कितनी सक्सेस मिलेगी, ठीक है। और जिस लिए तुम खेल रहे हो शायद वो भी तुम्हारा पूरा हो जाए। तो बेटा इसकी एंडिंग डेट क्या है, पंद्रह जून दो हज़ार बीस, ठीक है। तो अब यहाँ पर बेटा हम पढ़ेंगे इसकी टर्म्स एंड कंडीशंस और लॉग इन टू प्ले के बारे में।
तो बेटा यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशंस दी हुई हैं, ये रही, हम यहाँ से पढ़ सकते हैं टर्म्स एंड कंडीशंस। अब सबसे पहले देखो ये Quiz में क्या-क्या मिलेगा, इसके बारे में बताती हूँ तुम्हें। इसमें बेटा तुम्हें टेन क्वेश्चंस मिलेंगे, टेन क्वेश्चंस मिलेंगे और टेन स्कोर, मतलब वन क्वेश्चन वन नंबर का होगा, वन स्कोर मिलेगा उसके लिए, ठीक है, अगर करेक्ट होगा तो। और एक सौ बीस सेकेंड, यानी कि बेटा टू मिनट्स तुम्हें मिलेंगी इसको करने के लिए, टेन क्वेश्चंस को, ठीक है। अब इसमें क्या है, टाइम्ड Quiz है, बता दिया टू मिनट है, ठीक है, टेन क्वेश्चंस वन ट्वेंटी सेकेंड्स में, और ये क्वेश्चंस रैंडमली पिक किए जाएंगे क्वेश्चन बैंक से, मतलब कि ऐसा नहीं है कि फिक्स है, कहीं से भी पूछे जा सकते हैं, लेकिन टॉपिक वही रहेगा सेम। तो ज-, ऐसे जैसे कि अब पेड़ काट रहा था वो, तो ये नहीं देखना उसको कौन सा पेड़ काटना, उसको ये देखना है कि वो किसी को भी काटे पर उसका वो सही वार लगे और वो कट जाए। ऐसे तुम्हें टॉपिक की अच्छे से तैयारी करनी है कि कहीं से भी क्वेश्चन पूछे जाएँ तुम उसका आंसर दे सको, ठीक है। Winners will be adjust on the basis of maximum number of correct answer, और जो करेक्ट आंसर होंगे उनके बेसिस पर, ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ, ठीक है, आप खुद से भी पढ़ लेना। करेक्ट आंसर सेम होंगे तो उनकी टाइमिंग पर डिपेंड करेगा, और अगर आप टफ लग रहा है तो स्किप कर सकते हो और फिर वापस से उसको कर सकते हो, ठीक है। Quiz will start as soon, जैसे ही तुम स्टार्ट Quiz पर क्लिक करोगे तो तुम्हारा स्टार्ट Quiz स्टार्ट हो जाएगा। नहीं, लेकिन बेटा उसमें तुम्हें पहले डिटेल्स फिल करनी पड़ेगी, ठीक है। जैसे तुम log in to play quiz पर क्लिक करते हो, चलो मैं करके दिखाती हूँ। Log in to play quiz पर क्लिक किया तो तुम्हारा इस तरीके का पेज ओपन होएगा। इस तरीके के पेज ओपन होने के बाद बेटा तुम्हें यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर, पासवर्ड ये फिल करना, फिर लॉग इन विद पासवर्ड पर क्लिक करना है, ओके। जब तुम इस पर क्लिक कर दोगे तो तुम्हारे पास फिर से इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा, ये वाला, ठीक है। यहाँ पर लेकिन तुम्हें स्टार्ट Quiz लिखा हुआ आएगा, ये स्टार्ट Quiz लिखा आएगा यहाँ पर, ठीक है। फिर तुम स्टार्ट Quiz पर क्लिक करोगे तो बेटा फिर से तुम्हारे पास एक पेज ओपन होके आएगा जहाँ पर तुम्हें, तुमसे डिटेल मांगी जाएगी, name, phone number, state, referral code वगैरह, ये सारी चीज़ें तुम्हें फिल करनी है, ठीक है। इन सब के बारे में मैंने अप-, तुम्हें बेटा एक, अ, प्रीवियस वीडियो में बताया हुआ है, तो तुम वहाँ से जाकर चेक कर लेना कि वो हम कैसे कर सकते हैं, ठीक है। अब हम बेटा इसके बारे में जानते हैं कि Quiz है क्यों, क्या ऑब्जेक्टिव है इस Quiz का, ओके। तो बेटा ये किसकी तरफ से आया है, किसने एग्जीक्यूट कराया है, तो इस सब के बारे में हम जानेंगे, ठीक है। तो जो ये Quiz है बेटा, VIGYAN PRASAR is a national institute for science and technology communication establish in 1989 under the department of science and technology. तो बेटा जो VIGYAN PRASAR है वो क्या एक नेशनल इंस्टीट्यूट है फॉर किसके लिए, साइंस एंड टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन के लिए, जो कि एस्टेब्लिश हुआ था 1989 में और under the department of science and technology, okay. तो इसकी तरफ से ये Quiz को एग्जीक्यूट किया गया है और किसकी हेल्प से, माई गवर्नमेंट की हेल्प से, ठीक है। तो इसमें बेटा क्या है कि it, it promotes It promotes and propagate a scientific और rational outlook in the society, nature, interest in the science, encourage creativity, develop capacity for informed question making, decision making. ठीक है, तो इसका क्या काम है बेटा इस इंस्टीट्यूट का? ये एक रैशनल थिंकिंग को बढ़ावा देता है, साइंस की तरफ एंकरेज करता है सबको, ठीक है, सबका इंटरेस्ट क्रिएट कराना चाहता है, ओके। और फिर क्या करता है, कैपेसिटी, एक डिसीजन लेने की कैपेसिटी को बिल्ड करना चाहता है, ठीक है, सभी के अंदर। The principal objective of VP is to, VP मतलब बेटा VIGYAN PRASAR, popularise science is to every nook and corner. तो नुक्स बेटा यहाँ पर एक नया वर्ड पता चला हुआ कुछ बच्चों को, हो सकता है किसी को पता हो, नहीं पता हो तो नुक का बेटा, नुक्स का या नुक का मतलब बेटा होता है एक हर कोने में, एवरी कॉर्नर बोला ना, तो एक एवरी कॉर्नर मतलब कि हर कोने में हर चीज़ के बारे में तुम्हें इसके बारे में डिटेल करना और अपने साइंस को पॉपुलराइज करना, ओके। और बेटा जो जो मैं आपको वर्ड्स बताती जाऊंगी ना, उनको तुम्हें मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना है कि तुमने इसका मीनिंग समझा या नहीं, ठीक है। लिखते नहीं हो बाकी तुम, बाकी तुम्हारी मर्जी है, तुम्हारा ही फ़ायदा होगा बेटा। जो चीज़ तुम खुद से लिख कर सीखोगे ना वो हमेशा याद रहेगी। मैंने पहले भी बताया था, हर चीज़ के साथ कुछ ना कुछ इवेंट या कोई ना कोई एक्टिविटी ऐड कर दो ताकि तुम्हें वो तुम भूल ना सको। याद तो सब करते हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन जब याद करते हैं ना तो वो याद नहीं रह पाती है एक साथ। हमें उसको किसी ना किसी चीज़ से जोड़ना चाहिए ताकि वो हमें वो एक्टिविटी याद रह जाएगी तो हमें वो चीज़ भी याद रह जाएगी, ठीक है। India is going to, India is going to witness an amazing rare celestial phenomena of annular solar eclipse on 21st June 2020. VIGYAN PRASAR would like to utilize this opportunity to popularize science in general and astronomy in particular among the people. तो बेटा क्या हो रहा है कि ये पहले भी हुआ है, लेकिन इस बार इंडिया में क्या हो रहा है, 21 जून को, ठीक है, 21 जून को बेटा कुछ और भी है। मैंने पहले भी तुमसे क्वेश्चन पूछा था तो सभी ने आंसर सही दिए थे। काफ़ी सारे इवेंट्स थे 21 को, और उसमें से एक इवेंट्स भी बेटा ये भी है कि उस दिन हमारा सोलर Annular Solar eclipse भी अकर होएगा, ठीक है, इंडिया में भी होगा। सबसे बड़ी बात यही है कि ये पहले बेटा इंडिया के सभी पार्ट्स में या हर जगह पर नहीं दिखता था, ये अदर कंट्रीज़ में ज़्यादा दिखता था, ठीक है। इस यही चीज़ें सारी डिटेल आपको जाननी है, हो सकता है Quiz में तुमसे ये रिलेटेड पूछा जाए इससे, ठीक है, तो उसके लिए मैं तुम्हें सारी चीज़ें बता दूंगी कैसे कहाँ से करना है, ओके। तो इसमें बेटा 21 जून को ये अकर होएगा, तो कुछ पार्ट्स जो हैं इंडिया के स्टेट्स हैं वहाँ से ये दिखाई देगा, ठीक है। तो VIGYAN PRASAR तो प्रमोट करता है साइंस को, तो उसने सोचा सभी को इसके बारे में जिज्ञासा क्रिएट की जाए। जैसे तुमने अभी एक लेटेस्ट Quiz किया है लाइव, उसमें भी तो तुम्हें एक सो, अपने सैटेलाइट के बारे में बताया गया था जो हम भेजने वाले हैं, लॉन्च करने वाले हैं, तो तुम, तुम्हें उससे बहुत नॉलेज बढ़ा होगा सन के बारे में। तो ये भी SolarEclipse है, वो भी तुम्हारी बेटा यहाँ पर हेल्प करेगा जब तुम इसको पढ़ोगे, डेफिनेटली तुम्हें लगेगा हाँ हम ऐसा ऐसा कुछ पढ़ चुके हैं। तो इसीलिए ऐसे धीरे धीरे बेटा सारी चीज़ें लर्न करते जाओ, तुम्हें आगे पढ़ाई में भी काम आएंगी, ठीक है।
तो बेटा यहाँ पर उसने इसको अपॉर्चुनिटी की तरह यूज किया साइंस को बढ़ावा देने के लिए, एस्ट्रोनॉमी को बढ़ावा देने के लिए अमंग द पीपल्स, ठीक है। दी दस VIGYAN PRASAR initiated an award awareness drive, तो उसने एक मुहिम चलाई है जिग-, मतलब कि जागरूक करने की, ठीक है। तो the goal of the drive is to encourage people to watch the eclipse in a safe manner. क्या ड्राइव है बेटा कि सभी इस एक्लिप्स को देखें जो जो उस, अ, स्टेट में रहते हैं, नहीं तो कुछ जाते भी हैं देखने, अलग-अलग दूर से आते हैं इनको देखने के लिए। बट अब तो सिचुएशन ऐसी है कि हम एक दूसरे स्टेट में जा नहीं सकते, तो कोई बात नहीं बेटा, जो वहाँ पर है एटलीस्ट वो तो देख सकते हैं, बाकी अपना फ़ोन में, टीवी में, कहीं से भी देख सकते हैं, ठीक है। और and to foster the interest in an astronomy. अब बेटा यहाँ पर एक और नया वर्ड आया है, हो सकता है तुम्हें इसका नाम पता हो, टू फोस्टर। फोस्टर मीन्स क्या होता है, बढ़ावा देना बेटा, ठीक है। एंड इंटरेस्ट इन एस्ट्रोनॉमी के अंदर बढ़ावा देने के लिए तुम्हारे इंटरेस्ट को, ठीक है। तो ये इसका VIGYAN PRASAR का ऑब्जेक्टिव है, ठीक है, इस Quiz को एग्जीक्यूट कराने का। To increase the awareness about the SolarEclipse, VIGYAN PRASAR is organising an online quiz competition in coordination with the my government quiz. तो VIGYAN PRASAR ने क्या किया बेटा, माई गवर्नमेंट Quiz के साथ कोऑर्डिनेट किया। जैसे तुम दो फ्रेंड हो और एक को कुछ बनाना आता है, एक को कुछ बनाना आता है, तुम दोनों कहो कि एक दूसरे की हेल्प करते हैं और इस चीज़ को हम बनाते हैं और फिर दूसरों की मदद करते हो। ऐसे ही VIGYAN PRASAR ने माई गवर्नमेंट के साथ क्या किया, कोऑर्डिनेट किया, कोलेबोरेट किया, जो भी कहो, और फिर ये Quiz को एग्जीक्यूट किया है, ठीक है। और जो कि कब से कब तक होएगा, फिफ्थ जून से फिफ्टींथ जून तक होएगा, ठीक है। The quiz is twenty minutes during which ten questions need to be answer, ये बता चुकी हूँ। ई certificate मिलेगा, ये तो पक्की बात है। Will be given to all the participant. Top hundred winners will be awarded with the publication of VIGYAN PRASAR. ये देखो बेटा, यहाँ पर जो विनर्स होंगे, जो हंड्रेड विनर्स होंगे, और वो हंड्रेड विनर्स वो नहीं होंगे बेटा जो जल्दी से करने की कोशिश करेंगे, वो हंड्रेड विनर्स वो होंगे जो क्या करेंगे, कम समय में, कम समय में ज़्यादा करेक्ट आंसर्स देंगे, उनको ये विनर्स से अवॉर्डेड किया जाएगा, ठीक है। अब बेटा इसने हमने ये तो जान लिया डेट क्या है, स्टार्टिंग डेट कैसे प्ले करना है, लॉगिन करना है, क्या क्या क्वेश्चंस पूछे जाएँगे, क्या ऑब्जेक्टिव है, किस टॉपिक पर। अब हम जानते हैं टर्म्स एंड कंडीशंस, बस ये थोड़ा सा रह गया है, बी पेशेंट। तो टर्म्स एंड कंडीशंस क्या है बेटा, to increase the awareness about the SolarEclipse, VIGYAN PRASAR will be organising an online quiz competition in coordination with the my government dot my government dot in from fifth to fifteen June, ठीक है। Each participant need to be, अब बेटा देखो अब इसमें क्या करना है तुम्हारे लिए रूल रेगुलेशन। ईच पार्टिसिपेंट, अब देखो कुछ नहीं पढ़ते ना तो उनकी कुछ गलतियाँ हो जाती हैं, जैसे तुम महसूस भी कर चुके होंगे, जो हो गया सो हो गया, अब आगे से एक एक चीज़ को ध्यान से सुनना है तुम्हें, ठीक है। अब जब तुम, तुम्हारी प्रैक्टिस हो चुकी है तो तुम बेशक से छोड़ सकते हो, ऐसा नहीं है कि ज़रूरी सुनना है। अगर तुम्हें एग्जैक्ट पता चल गया तो तुम इसको स्किप भी कर सकते हो, लेकिन अगर तुम्हें लगता है तुम्हें अभी भी कुछ ना कुछ डाउट्स है तो सुन लो बेटा, आज सुन लोगे कल काम आएगा, okay. Each participant need to create individual account, बेटा सभी अपना इंडिविजुअल अकाउंट बना लो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। मैं हमेशा से ही बोलती हूँ, मैं उसका लिंक भी तुम्हें दे दूँगी।
नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ऊपर आई बटन होता है ना बेटा, यहाँ पर ना कॉर्नर में आई बटन होता है, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स कहाँ होता है, जो ये तुम्हें ट्रायंगल दिखता है ना, जैसे तुम्हारी यहाँ पर वीडियो चल रही होती है, यहाँ पर तुम्हें ये दिखेगा इस तरह का बटन, उस पर क्लिक करोगे तो बेटा तुम्हें डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन हो जाएगा, वहाँ पर ही मैं लिंक देती हूँ। ओके, जिसको नहीं पता होगा सिर्फ उसके लिए मैंने ये बात बताई है। अब बेटा यहाँ पर क्या होएगा, जो इंडिविजुअल होगा वो पर, परमिटेड है एक ही बार पार्टिसिपेट करने के लिए। Quiz स्टार्ट कैन नॉट, अगर Quiz शुरू हो गया तो वो एक बार स्टॉप नहीं होगा। अगर तुम स्टॉप करोगे, सोचोगे कहीं से सर्च कर लें, तो वो तुम्हारा ओपन ही नहीं होएगा, तुम कुछ नहीं कर सकते उसका फिर, तो तुम उससे भी जाओगे, ठीक है। इससे पह-, इसलिए बोलती हूँ पहले ही सारी तैयारी कर लो ताकि बाद में तुम्हें कोई दिक्कत ना आए। ओके, तो top hundred participation will be awarded with the publication of the VP as token of appreciation. तो उनको अप्रिशिएट करने के लिए पब्लिकेशन ऑफ वीपी है जो VIGYAN PARASAR की, उससे अवॉर्डेड किया जाएगा, ठीक है। पब्लिकेशंस मतलब बेटा वी VIGYAN PARASAR जो है बेटा वो पब्लिश्ड करता है बुक्स वगैरह को या कुछ भी एमिनेंट साइंटिस्ट की, ठीक है। एमिनेंट क्या है बेटा, अब ये प्रसिद्ध साइंटिस्ट जो होते हैं उनकी बुक्स पब्लिक पब्लिश्ड होती हैं, तो उनसे आप सबको अवॉर्डेड करेगा, ठीक है। अब quiz is open for Indian citizens only, ठीक है। और after the closure of the quiz prior to the announcement of the result top scoring participant shall be required to provide a name. देखो क्या क्या नेम उनको बताना है जब उनको Quiz यानी कि उसका रिजल्ट आएगा, अनाउंसमेंट होएगी, तो जो जो विनर बनेगा उनसे क्या पूछा जाएगा, name, age, government issue proof, कोई भी तुम्हारी गवर्नमेंट इशूड आईडी प्रूफ जो भी है, पैन कार्ड, आधार कार्ड, तो उन चीज़ों को, तो ये सारी चीज़ें भी बेटा अपने डॉक्यूमेंट्स रखा करो तैयार, कभी भी नीड हो सकती है। अब डिजिटल वर्ल्ड में तुम बेटा इतना ज़्यादा इन्वॉल्व हो चुके हो और होना ही पड़ेगा, ऐसी सिचुएशन है, ठीक है। तो जिसको ये करने में प्रॉब्लम आती है बेटा, आज ये Quiz गलत करोगे दूसरे में सीखोगे, दूसरा गलत करोगे तीसरे में सीखोगे, तो तुम्हें करते जाना है, निराश नहीं होना है कि हमसे तो होता ही नहीं, हम नहीं करेंगे, नहीं, तुम सबको करना है। यही तो Quiz गलत हो जाएगा, दूसरा कर लोगे, और ये तुम्हें रोज़ देख रहे होंगे, तुम्हारे अंदर कुछ ना कुछ न्यू लर्न कर रहे होंगे इससे। अगर तुम सोचो ये सब चीज़ें ना कर रहे होते तो तुम्हारा लेवल आज कहाँ पर होता और अभी कहाँ पर है, ठीक है। तो तुम्हें एक ना एक दिन तो ये करना ही है, ओके। और मैं साथ साथ में बेटा तुम्हें ये बातें इसलिए बताती हूँ ताकि तुम मोटिवेट होते रहो, ठीक है। हमें गाइडेंस की ज़रूरत होती है। तो कंटेनिंग करंट एड्रेस और तुम्हारा बेटा नेम, एज, कोई भी आईडी प्रूफ होना चाहिए, करंट एड्रेस होना चाहिए उसके आईडी प्रूफ के अंदर, और डिटेल्स होनी चाहिए, ओके। ये सारी चीज़ें होती होनी चाहिए उसके अंदर। अब बेटा नेक्स्ट है VIGYAN PARASAR reserve the right to cancel and amend all the part of the quiz and और द टर्म्स कंडीशंस। तो बेटा क्या करता है VIGYAN PARASAR, कोई भी जो उसने टर्म्स कंडीशंस बनाई हैं उनमें अमेंड कर सकता है। अमेंड मतलब बेटा चेंजेस ला सकता है, ओके। और क्या कर सकता है, इनको रिमूव भी कर सकता है। Change any change to terms conditions और cancellation of the quiz will be updated और पोस्टेड ऑन दी प्लेटफॉर्म। और इसी प्लेटफॉर्म पर बेटा तुमको पोस्टेड कर दिया जाएगा, अपडेट कर दिया जाएगा कि कौन सा टर्म्स कंडीशंस उन्होंने हटा दिया है, ठीक है। ये तुम पढ़ चुके हो कितने टाइम वगैरह का है। Participants are advise to take the quiz before the last date, यानी कि पंद्रह जून से पहले पहले तुम्हें कंप्लीट करने कर लेना है, ठीक है। या और ग्यारह बजकर उनसठ P M, इससे पहले पहले, ठीक है। और ई certificate aap sabhi को मिलेगा। Criteria for selecting successful winners will be maximum correct answers होंगे और इन शॉर्ट टाइम, ठीक है, कम से कम समय में। अगर टाई हो गया किसी के बीच में तो ये आज डिफरेंट आया कि रैंडम सिलेक्शन करेंगे वो, ये अपनी किस्मत है फिर बेटा। अब detection notice of use of any unfair specious means and malpractice including but not limited to the impersonation. अब बेटा देखो क्या है, ये इम्पर्सनेशन बोला गया है कि किसी भी इस तरीके की माल फंक्शनिंग में तुम्हें इन्वॉल्व नहीं होना है, ठीक है। और during the participation in the quiz will result in participation being declared null. अगर ऐसा करते हो तो तुम्हारा पार्टिसिपेशन को नल माना जाएगा या फिर वॉइड माना जाएगा। वॉइड मतलब बेटा कि तुम्हारा एम्प्टी माना जाएगा, मतलब कि इनवैलिड माना जाएगा, कुछ भी कह सकते हो। Okay, VIGYAN PARASAR reserve the right to this regard, और VIGYAN PARASAR के पास इस बात का रिगार्ड है। और बेटा एक और वर्ड रह गया तुम्हारा यहाँ पर, पार्टिसिपेंट एडवाइस किया गया था लास्ट टाइम से पहले, और लास्ट मिनट टेक्निकल ग्लिचेस। अब ये वर्ड और है बेटा, आज तुमने कितने सारे वर्ड्स न्यू सीखे, ये भी तुम्हारी वोकेबलरी को भी सही करेगा। ग्लिचेज होता है बेटा कोई भी मतलब किस तरीके की झोल, गड़बड़, ठीक है, गड़बड़ झाला, वो सब नहीं कर, किसी भी गड़बड़ झाले से, यानी कि जैसे लास्ट मोमेंट पर कोई काम करते तो गड़बड़ होती होती है, तो उससे बचने के लिए तुम्हें टाइम पर ही अपने Quiz को कंप्लीट कर लेना है, तो वही फ़ायदा रहेगा, ठीक है। तो बेटा इसमें तो ये सारी चीज़ें थी, मैंने तुम्हें बता दी। अब बेटा तुम ये तो पढ़ लिया क्या कैसे, अब तुम्हें इसके लिए तैयारी करनी है, ठीक है। ये नहीं कि हाँ हमने समझ लिया, आप जाके ओपन करेंगे, प्ले करेंगे और ख़त्म, नहीं, अब तुम्हें इसकी तैयारी करनी है। तैयारी कहाँ से करोगे, मैं उन वीडियोस का लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। और बेटा तुम्हारा नॉलेज बहुत अच्छे से बढ़ेगा, उनसे जानोगे और फिर तुम उस Quiz को करना, देखो तुम्हें मज़ा आएगा उसको करते हुए और तुम्हें लगेगा हम, हमने कुछ सीखा, ओके। और तुम फिर देखना 21 जून का इतने उससे वेट करोगे कि हाँ हम देखें, हमने जो चीज़ जानी है क्या ऐसा होता भी है, वो तुम देखना भी चाहोगे, ओके। तो इसी जोश के साथ बेटा इस वीडियो को हम यहीं पर ही समाप्त करते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको ये सारी डिटेल समझ आ गई होंगी, और अगर समझ ना आई हो तो बेटा दोबारा देख लेना और इसको समझ कर फिर अपने Quiz को करना। All the best to all, okay. तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपनी हॉलीडेज़ को एंजॉय करते रहिए। Thank you.